Hello everyone, so welcome back to my channel that is Funny and Foodie. आज हम लोग बनाएंगे हम सबकी favourite recipe that is stuffed cheese garlic bread. तो चलिए आइए बनाते हैं हमारी आज की रेसिपी। इस रेसिपी को बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स रिक्वायर्ड हैं वो है butter, corn and mixed herbs. यहाँ पर मैंने ढाई चम्मच बटर का यूज़ करा है जो कि मैं चार ब्रेड्स के लिए यूज़ करूँगी। corns और हर्ब्स आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे 100 ग्राम्स ऑफ मोज़रेला चीज़ लिया है और 6 से 7 कलियाँ garlic की। हम सबसे पहले garlic को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे और हम उसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने के बाद हम लोग बटर के अंदर जो हमारा पेस्ट है उसको ऐड कर देंगे। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि जो हमारा बटर है उसके अंदर garlic का टेस्ट अच्छी तरह मिक्स्ड हो जाए। उसके बाद हम लोगों ने जो मिक्स्ड हर्ब्स ले रखे थे उसको मैं अपने बटर के अंदर डालूंगी। मिक्स्ड हर्ब को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर एक बड़े चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ और उसकी मदद से हर्ब्स को अच्छे से डालूंगी। Then हम तीनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इस मिक्सचर के अंदर मेरे पास बटर है, garlic पेस्ट है और हमारे हर्ब्स हैं। जब हमारा मिक्सचर अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा, हम लोग दो bread slices लेंगे और जो हमारा मिक्सचर है उसको bread slices के ऊपर अप्लाई करेंगे। बटर को इवनली पूरी ब्रेड के ऊपर अप्लाई करते टाइम इस बात का ध्यान रखेंगे कि हमें बटर बहुत ज़्यादा अप्लाई नहीं करना, नहीं तो जो हमारी ब्रेड है वो बटर को अपने अंदर सोख लेगी और जो ब्रेड है वो बहुत ज़्यादा गीली हो जाएगी। उसके बाद जो हमारी दूसरी bread slice है उसके ऊपर मैं चीज़ अप्लाई करूँगी। चीज़ को मैं पूरी ब्रेड पर अप्लाई कर दूँगी। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना चीज़ बर्स्ट खाना चाहते हैं। अगर ज़्यादा चीज़ पसंद है तो ज़्यादा अप्लाई कीजिए, नहीं तो आप एक नॉर्मल चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मैंने उसके ऊपर ब्लैक पेपर डाला है। ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो ठीक है। उसके बाद हम लोग हमारी स्टफिंग उसके ऊपर अप्लाई करेंगे जो कि है corns. आप चाहें तो यहाँ पर किसी भी तरह की स्टफिंग का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कैप्सिकम। अब मैं जो हमारी एक ब्रेड की स्लाइस है उसको दूसरी ब्रेड के ऊपर लगा दूंगी, बिल्कुल इस तरह, और जो मेरा पैन है उसके ऊपर उसको रख दूंगी। जो हमारी बटर अप्लाई वाली साइड है वो बाहर की साइड आएगी और हम उसी को तवे के ऊपर रखेंगे। तवे को मैंने एक से दो मिनट पहले ही चला दिया था, फ्लेम को चला दिया था, और ये जो हमारा पूरा प्रोसेस है वो मीडियम से लो फ्लेम के बीच में होगा। उसके बाद जो हमारी ऊपर वाली स्लाइस है उसके ऊपर मैं बटर अप्लाई कर दूंगी और कोनों तक अच्छे से बटर लगाऊंगी।
हम लोग उसको टर्न कर देंगे। टर्न करके देखने के बाद बिल्कुल इसी तरह अब हम इसको ढक देंगे। हम ये सारा प्रोसेस मीडियम से लो फ्लेम पे करेंगे। दो से तीन मिनट के बाद जब आप देखेंगे तो हमारा जो देखिए एक साइड जो नीचे वाली साइड थी वो गोल्डन ब्राउन हो गई है और चीज़ भी मेल्ट होने लगा है। अब मैं क्या करूँगी, हमारी जो नेक्स्ट साइड है उसको भी ढक दूँगी। एक मिनट ढकने के बाद जब हम देखेंगे तो हमारी दोनों साइड्स जो हैं वो गोल्डन ब्राउन हो गई हैं और हमारा चीज़ भी मेल्ट हो चुका है। फिर हम इसको पतले पतले स्लाइसेस के अंदर काटेंगे। देखिए किस तरह से हमारा चीज़ मेल्ट हो चुका है और स्टफिंग भी अच्छी तरह हमारी ब्रेड्स के बीच में सेट हो चुकी है। मैंने इसको अच्छी तरह पीसेस के अंदर काट दिया। देखिए कितनी सुंदर हमारी bread slices तैयार हुई हैं। तो आप लोगों ने देखा ये रेसिपी कितनी क्विक और इजी है और उतनी ही टेस्टी रेसिपी है ये। तो I suggest you all to try this recipe at your home और मुझसे शेयर कीजिए अपना feedback in the comment section below. Thank you for watching the channel. For more videos, please like, share and subscribe the channel.